जर्जर हालत में पहुँच चुके एक मकान को दुरुस्त करने वाली दसरा रोड मांगपुरा निवासी महिला से नरेश जुगेले ने जगह का मालिकाना हक बताते हुए विवाद किया और पीड़िता महिला को जान से मारने की धमकी दी है। ऐसा आरोप बस्ती के पीड़ितों ने किया है। गृह मंत्री अनिल देशमुख इन्होंने डीसीपी माखनीकर इन्हें पत्र में जाँच करने के आदेश दिए।
जर्जर हालत में पहुँच चुके एक मकान को दुरुस्त करने वाली महिला से पड़ोसियों ने जगह को लेकर विवाद किया। आरोपियों ने पीड़ित महिला को जान से मारने की धमकी दी। पीड़िता ने आरोपियों के खिलाफ कोतवाली थाने में शिकायत की। पुलिस ने 12 आरोपियों पर मामला दर्ज किया है। प्लॉट नंबर 804 3 सी तीन, बांते हाउस के पास दसरा रोड, काशीबाई देवल, nagpur निवासी रेखा श्रीकांत सोनवाने के मकान की हालत जर्जर हो चुकी थी। 8 से 19 अगस्त के दरमियान हुई बारिश के कारण उनका मकान गिरने की स्थिति में आ गया था। मकान के कारण आसपास के घरों के लिए खतरा निर्माण होने लगा था। यह देखते हुए रेखा ने घर दुरुस्ती के लिए ठेकेदार अनिल को बुलाया। अनिल अपने दो मजदूरों के साथ रेखा के मकान को तोड़ने का काम कर रहा था। 8 अगस्त को मकान तोड़ते समय जगह को लेकर आरोपी नरेश प्रेमलाल जुगेले, रमेश जुगेले, जगदीश प्रेमलाल जुगेले, सचिन जुगेले, विलास जुगेले, संकेत जुगेले, सुनील जुगेले, दयाराम जुगेले, गीता जुगेले, सोनम जुगेले, सविता जुगेले, ज्योति जुगेले, दसरा रोड निवासी ने विवाद किया। आरोप है कि आरोपियों ने हाथ में ईंट लेकर रेखा को मारने की कोशिश की, धमकी दी कि यह जगह खाली करो नहीं तो मार डालेंगे। घर तोड़ने के समय मलबा ढोने के लिए आए वाहन चालक को आरोपियों ने जिंदा जलाकर मारने की धमकी दी। यह सुनकर चालक वहाँ से फरार हो गया। रेखा का आरोप है कि आरोपियों ने उनके घर का सामान भी तोड़फोड़ दिया। उक्त सभी आरोपियों ने रेखा के साथ धक्का मुक्की कर उसे घर छोड़कर चले जाने की धमकी दी। आरोपियों ने कहा कि यहाँ पर मकान का निर्माण कार्य नहीं करना, यह जगह हमारी है। रेखा ने इस मामले की शिकायत कोतवाली थाने में की। पुलिस ने उक्त सभी आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में INBCN की टीम दसरा रोड के उस मांगपुरा में आई हुई है जहां के बस्ती के लोगों को काफी प्रताड़ित किया जा रहा है और देश को आज़ाद हुए आज भले ही 74 वर्ष हो रहे, लेकिन देश के नागरिक क्या आज भी आज़ाद है, उनको घर से निकाला जा रहा है। जी हाँ, इसी घटना को लेके और ये तमाम बातें जानने के लिए INBCN की टीम आई हुई है। आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि जिसके चलते बस्ती के नागरिकों को निकाला जा रहा है? हम सीधा रुख करेंगे बस्ती के नागरिकों की ओर और उनसे जानना चाहेंगे। आप बताइए, क्या कहना चाहती हो आप?
हाँ सर, मैं ये बोलना चाहती हूँ कि मैं सत्तर, साठ, सत्तर साल से मैं यहाँ पे हूँ। मेरे मिस्टर वगैरह के मेरे सास ससुरे थे जब से ज़माने से यहाँ पे हूँ मैं और सत्तर चालीस तीस पैंतीस पैंतीस साल से मैं अपना खुद के नाम का टैक्स भर रही हूँ। पर मेरा इलेक्ट्रिक बिल, नल का बिल, सभी बिल भर रहे हैं हम लोग। और ये बोलता मैं, मेरा घर गिरने पे आ गया था तो मैं अंदर से उसको रस्सी वगैरह बांध के रहती थी। उसके बाद में अभी बारिश आई तो वो बारिश आने के पहले से जो दीवार घसर गई और ऊपर का झोपड़ा था वो भी नीचे गिर गया। मेरे बच्चों को संकेत था, डर था मुझे कि कभी अचानक ना रात वगैरह को गिर जाए करके मैंने घर खोलने को निकाली। जैसे घर ओपन हुआ वैसे वो जुगेले नरेश जुगेले ने ज़बरदस्ती कब्जा कर लिया मेरे घर पे।
आप क्या कहना चाहोगे कि, कि कितने लोग रहते इस बस्ती में?
इथे कमीत कमी तेरा चौदा फॅमिली आहे. आमच्याकडे ही जागा नजूलची आहे, नजूल लँड आहे. तर हे सर्व म्हणतात की हे पुऱ्या एरिया हमारा नरेश जुगेले मानव अधिकारी फोरमचा अधिकारी आहे तो. तो आपला पदाचा गैरफायदा उचलून आम्हा सर्वांना बेर बेघर करून राहिला. बळजबरीनं आमचं घर ताब्यात केलं आहे त्यांनी. अजून त्यांची जी फॅमिली वगैरे आहेत त्या सर्वांनी आम्हाला ते जबरदस्तीने इकडे पूर्ण ते पजेशन मारलेलं आहे.
अब तक कितने लोगों के घर लिया उन्होंने?
तीन घर आहेत ते, हे पाच घर आहेत या लाईनीतले. आमचे जे पाच घर आहे त्याच्यात त्याची नियत आहे.
क्या, क्या कहना चाहोगे आप?
सर, सबसे पहले तो हम अपने घर का टैक्स भरते हैं और ये पूरा एरिया नजूल लैंड है, उसका कोई हक नहीं बनता किसी के घर पे कब्जा करने का। और वो, वो अकेला तो है ही है, उसके साथ दो, दो तीन जो फैमिली रहती है वो भी साथ में आ जाती है। तेरह तारीख को जो झगड़ा हुआ रात को, उसमें उन, उन्होंने पूरा घेरा डाल लिया। उसके फैमिली के पूरे पचास लोगों ने आके मेरी मम्मी, मेरे, मुझ पे, मेरे भाई बहन पे अटैक किया। तो हमने कंट्रोल रूम में कॉल किया, पुलिस कुछ एक्शन नहीं ले रही है, एफ आर आई दर्ज किया और होम मिनिस्टर के पास गए, वो भी सब डिले कर रहे हैं हमारे काम को। हमारे पास रहने के लिए छत नहीं है तो हम जाए कहाँ, अभी पानी बरसात में हम रहे कहाँ। हमें इतनी प्रॉब्लम हो रही है कि हम किसे एक्सप्लेन करें। और कहीं कोई भी बड़े ऑफिसर के पास जाते तो वो उनको पैसे दिला रहा है नरेश जुगेले, जो मानव अधिकारी है, वो, वो जो, वो जिस ज़मीन पर रहता है वो भी नजूल लैंड है।
अब आप क्या चाहती हो?
हम ये चाहते कि हमको न्याय मिले सर, बस, और कुछ नहीं। और, और हमारी जगह हमको वापस मिले बस। और जो पोजीशन उसने लगाया है कब्जा, वो हट, जल्द से जल्द हटाया जाए बस।
तो पोजीशन का मतलब है कि देखिए जिस तरह से यहाँ पे ये जो टीन दिखाई दे रही है या एक लोहे का ऐसा एक गेट यहाँ पे लगाया हुआ है, जोर ज़बरदस्ती करके इसको पूरी तरह से उन्होंने बंद कर दिया है। और ये जगहों का मालिकाना हक को लेके ये लड़ाई जहाँ तक दिखाई दे रही है। लेकिन जहाँ स्लम बस्ती की बात है और नजूल की जो जगह है, अ, उसका मालिकाना हक को लेके ये जंग छिड़ी हुई है। इस समय में हमारे साथ में कुछ और भी इस बस्ती के नागरिक है, महिला नागरिक, उनसे आप बताइए क्या कहना चाहती हो?
सगळ्यात पहिले मी मीनाक्षी जेवघाले. नरेश जुगेलेंनी माझ्या सासऱ्याला ती जमीन विकायचा प्रयत्न केला. त्यांनी नव्वद हजार रुपयामध्ये ती जमीन त्यांना विकायचा प्रयत्न केला, पण मी काही ते होऊ दिलं नाही. ते चेक माझ्याजवळच आहे, पण मला ती जागा पाहिजे आहे, कारण माझे सासरे म्हातारे आहे आणि त्यांनी राहायला काहीच नाही ना, ते corona काळामध्ये त्यांची नोकरी पण नाही आहे. तर मला असं वाटते ते जागा आमच्याच अधिकारात राहिली पाहिजे, कारण आम्ही सत्तर ऐंशी वर्षापासून तिथे राहत आहो आणि त्यांनी खूप काही केलं. आम्ही पोलीस स्टेशनमध्ये जाऊन आलो, सगळे आमचे रिपोर्ट खारीज करून टाकले, कोणी ॲक्शन घेऊन नाही राहिलं. ते टीन टाकायस काढायसाठी पण आता पोलीस येणार होते, पण ते पण नाही आले. सरांची सही घेऊन येऊनही आमचे काही कारवाई होत नाही आहे. सगळं काम डिले होऊन राहिले. अनिल देशमुख सर त्यांची सिग्नेचर घेऊन आलो हो, तरी पण ते लक्ष देऊन नाही राहिले आहे.
आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक जो एप्लीकेशन जो दिखाई दे रही है जिसके ऊपर में अप्लीकांट वर्सेस नॉन अप्लीकांट सबके नाम लिखा हुआ है और CP zone three for necessary action ऐसा देशमुख साहब के यहाँ पे दस्तखत है। और इस तरह के लोगों को न्याय देने के लिए और गुंडागर्दी रोकने के लिए आए दिन गृह मंत्री अनिल देशमुख साहब की ओर से काफ़ी अच्छा कामकाज किया जा रहा है। जब भी ऐसे कुछ भूमाफिया होते हैं जो इस तरह के लोगों को प्रताड़ित करते हैं, घर से निकालने की बात करते हैं, जबकि उनके पास कुछ ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट्स मालिकाना हक के जो कागजात चाहिए वो है कि नहीं ये पता नहीं, मगर पैसा और गुंडागर्दी के बदौलत ये लोग ऐसा काम करते हैं, ऐसे बस्ती के नागरिकों का कहना है। और पुलिस इस दिशा में कोई भी काम नहीं कर रही है, यानी कहीं ना कहीं ये शंका आने जैसी बात है। और और भी कुछ लोग हमारे साथ में, उनसे जाने, आप क्या कहना चाहोगे?
ये जो घर गिरा है ये हमारा ही घर है। ये हम लोग मेरे पापा के दादा के ज़माने से हम लोग यहीं पे यहाँ पे रहते हैं और इस घर का टैक्स वगैरह सब कुछ भरते हैं, ठीक है। अभी घर हमारा इतना टूटने पे आ गया था, हम इतने परेशानी में थे और वो हमको बोलता है कि मैं तुम्हारा घर का घर मालिक हूँ, तब वो कहाँ गया था? तब वो कहाँ गया था जब हम इतने परेशानी में थे, ठीक है। हमारे घर में पानी गिरता था फिर भी उसने नहीं देखा, और जैसे ही हमने घर अपना थोड़ा सा उसको कंस्ट्रक्शन करने के लिए निकाला तो उसकी आंख में आ गया, उसने ज़बरदस्ती से कब्जा कर लिया। ये कौन सी बात हुई? और आज तक के कभी हमने आज को रेंट नहीं दिया है उसको, ना लीगल एग्रीमेंट है उसके पास। Where is the legal agreement? और पीएसआई हर हमको बोलती है कोतवाली पुलिस स्टेशन कि तुम ही कोर्ट के स्टे ऑर्डर लेके आओ। वो क्यों बोलती है हमको ऐसे? उसको क्यों नहीं बोलती? अगर उसके लीगल डॉक्यूमेंट्स है देन वो वो लाए ना कोर्ट से स्टे ऑर्डर। और ये नजुल की जगह है, सबसे पहली बात ये नजुल की जगह है। हमारे टैक्स पे लैंड ओनर नजुल तहसीलदार और बिल्डिंग ओनर मेरे पापा का नाम आता है, तो ये किस बेसिस पे बोल रहा है हमको?
ऐसे कितने घर प्रभावित हुए हैं?
ऐसे पांच घर वो बोलता है ये पूरी जगह, ये पूरी चाल मेरी है, ये पूरा एरिया मेरा है। हाँ, मेरे पास यहाँ पे ईटी की भट्टी लगती थी, ऐसा होता था वैसा होता था, तब जमाने में था। मेरे दादाजी ने हो सकता दिया होगा था, बायोमेट्रिक का है क्या उसके पास? कुछ है? कुछ है एविडेंस है? नहीं है, कुछ एविडेंस नहीं है उसके पास। अगर होगा भी तो वो शो करे, होगा तो वो शो करे बस। हमको हमारी जगह जल्दी से जल्दी, हमारा, हम बेघर हो चुके हैं। समाज भवन में हमारा आ, क्या बोलते हैं, ये सामान पड़ा हुआ है, हम दूसरे के घर पे रह रहे हैं। एक घर में खाने की अरेंजमेंट करी हुई है जहाँ पे पानी गिरता है। ये सबको प्रेशराइज कर रहा है, आजू बाजू वाले घर के लोगों को ज़बरदस्ती से पुलिस के सामने बोलता है कि तुम हमारे किराएदार हो, बोलो, ऐसा बोलो करके वो बोलता है। हम उन लोगों को बोलता है, ज़बरदस्ती प्रेशर कर रहा है। हुँ?
अब आप क्या चाहते हो?
हम बस ये है, ये चाहते हैं कि हमारा जगह हम, जो भी है वो नजुल की जगह है। इवन हम लोगों ने एनएमसी कारपोरेशन में क- दुरुस्ती के लिए ये भी डाला हुआ है। दो महीने हो गए एनएमसी कारपोरेशन अभी तक के आई नहीं है हमारे घर पे देखने के लिए। और उसने जैसे ही हमले को ने खोला उसने ज़बरदस्ती अपना पोजीशन ये कब्जा कर लिया। ये कौन सी हरकत हुई? अगर तुमको करना है, तुम्हारे पास सब कुछ लीगली है तो तुम लीगली करो।
nagpur शहर में आए दिन इस प्रकार के भूमाफिया काम कर रहे हैं, पैसे के बदौलत गुंडागर्दी करते हुए शहर के नागरिकों को खदेड़ने की बात करते हैं, जबकि उनके पास पूरी तरह से कोई भी ऐसे मालिकाना कागजात नहीं है और मानवाधिकार का दुरुपयोग करते हुए वे काम कर रहे हैं। नरेश जुगेले जिसका नाम है, ऐसे ये आपके बस्ती के लोगों ने बताया, अब तक के पांच घरों पर कब्जा कर चुका है और इन लोगों का सामान कहीं इधर तो कहीं उधर गिरा हुआ है, इनके खाने के लाने पड़े हुए हैं, लोगों के घर में ये लोग पनाह ले रहे हैं। आखिरकार कितने दिन तक ये लोग पनाह लेंगे, क्योंकि बारिश का मौसम है, खुद का घर का छत नहीं है, मालिकाना छत नहीं है, corona का वायरस संक्रमण भी बढ़ा हुआ है, ऐसे में करे तो क्या, ये सवाल इनके सामने में है। और ये लोगों ने इसकी शिकायत भी पुलिस स्टेशन में महल में की थी, मगर अफसोस कि ढाक के तीन पाँच जैसा पुलिस का काम रहा और पुलिस ने आखिरकार इन लोगों को कोई भी मदद नहीं की, ऐसा नागरिकों का कहना है। इस विषय को लेकर जब राज्य के गृहमंत्री अनिल देशमुख इनसे इन्होंने बात की तो देशमुख साहब ने ताबड़तोड़ तत्काल तरीके से इनके अर्जी पे रिमार्क्स देते हुए जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए, ऐसे डीसीपी थ्री के माकनीकर साहब इनको बताया गया है। अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में पुलिस प्रशासन और मनपा प्रशासन क्या कामकाज करती है, क्योंकि ये नजूल की जगह है और नजूल को जगह को लेकर सत्तर साल से ये लोग रह रहे हैं। देश को आज़ाद हुए उतनी वर्ष लगभग हो चुके हैं तब से ये लोग रह रहे हैं। खास बात तो ये है कि अब तक कि इनके पास ना कोई रिसिप्ट है, ना कोई एग्रीमेंट है, ना कभी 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 किसी मालिक को एक रुपया तक दिया है। ऐसे में सवाल ये बनता है कि आखिरकार मालिक सत्तर साल के बाद जागा तो जागा कैसे? अगर वो जागा है तो कोई एतराज़ नहीं, मगर किसी की नींद खराब करके किसी का आशियाना छीन के कोई खुश रहना चाहता है तो ये लोकतंत्र की बहुत बड़ी गलत बात हो सकती है। इस ओर सरकार, राज्य सरकार, शासन, प्रशासन, पुलिस विभाग और शहर के नागरिक ध्यान दे और ऐसे भूमाफिया, ऐसे गुंडागर्दी तत्वों को अंकुश लगाए ताकि कोई भी अपने घर से बेघर ना हो, क्योंकि ऊपर वाले ने जहां चोच दिया है दाना भी ऊपर वाला ही देगा। लेकिन बशर्ते लोकतंत्र में डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने भी लोकतंत्र संविधान इसलिए लिखा था कि ताकि लोगों को न्याय मिले, न्याय, समता, बंधुता और मूलभूत अधिकार मिले। और मूलभूत अधिकार जब तक लोगों को नहीं मिलेगा लोग अपने कामकाज नहीं करेगा। इसलिए लोगों को मूलभूत सुविधाएं मिलना चाहिए और जो गलत तरीके से ऐसे कामकाज करते हैं उनके ऊपर में पुलिस कार्रवाई और कठोर से कठोर सख्त कार्रवाई होना चाहिए, यही शहर की मांग है। दसरा रोड के मांगपुरा से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.